हेलो दोस्तों, नमस्कार। MAHAKOUSHAL CLASSES mandla में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बाल विकास के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक है ब्रोनफेनब्रेनर का पारिस्थितिकी तंत्र सिद्धांत, ecological system theory of bronfenbrenner, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से सभी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में एक प्रश्न आने की पूर्ण संभावना रहती है। चलिए क्या है सिद्धांत, इस चीज़ को देखते हैं। यूरी ब्रोनफेनब्रेनर ने बालक के विकास की व्याख्या सामाजिक कारकों के संदर्भ में की है। तो सबसे पहला तो एक सवाल ये तैयार होता है कि जब भी ब्रोनफेनब्रेनर की बात आएगी इसके पारिस्थितिकी तंत्र की, तो ये किससे संबंधी होगी? विकास के सामाजिक कारकों से। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखेंगे, सामाजिक कारक। इस सिद्धांत के अनुसार बालक विभिन्न संबंधों के एक जटिल तंत्र से प्रभावित होता है। इस सिद्धांत को जैव पारिस्थितिकी मॉडल कहते हैं। ठीक है, जैव पारिस्थितिकी मॉडल, ये वेरी इंपॉर्टेंट, ये सवाल MPTET 2019 वर्ग दो में पूछा जा चुका है कि जैव पारिस्थितिकी मॉडल किसने दिया था, तो आप ध्यान रखेंगे ब्रोनफेनब्रेनर ने दिया। इसके बाद आगे है ब्रोनफेनब्रेनर के अनुसार बालक के वातावरण को पांच अलग-अलग स्तरों में समझा जा सकता है। इन स्तरों का जो उन्होंने डिवाइडेशन किया है, विभाजन किया है, वो मुख्य रूप से क्या है? लघुमंडल, मध्यमंडल, बाह्यमंडल, बृहतमंडल और घटक मंडल। यानी कुल पांच, पांच मंडलों में ने इन्होंने विकास के पांच कारकों के रूप में डिवाइड किया है। अब वो कौन-कौन से मंडल हैं, क्या-क्या हैं, इसको आगे एक डायग्राम के रूप में दिखाया गया है, आप सभी लोग देख पा रहे होंगे। ये है पारिस्थितिकी तंत्र सिद्धांत फॉन ब्रेन बैनर का, जो कि 1973 में दिया था, 1973 में। अब आप लोग देख पा रहे होंगे किस प्रकार से यहाँ पर जो सिद्धांत है उसमें सबसे मध्य में जो बताया गया है वो है व्यक्ति, यानी जो बालक है, आयु, लिंग और स्वास्थ्य। इसके बाद देखेंगे ये जो सिद्धांत है इसके सॉरी कारक है, इसके बाहर की लेयर बनी हुई है माइक्रो तंत्र यानी माइक्रो सिस्टम। इसके बाद देखेंगे ये दूसरे, आ, सॉरी तीसरे नंबर में देखेंगे क्या लिखा है, मीजो सिस्टम। इसके बाद ये चौथे नंबर में देखेंगे एक्जो सिस्टम। और सबसे पांचवी जो लेयर है वो जो लेयर बताई गई है वो कौन सी लेयर है, मैक्रो सिस्टम। यानी कुल पांच कारक हैं, पांच मंडल हैं और इन पांचों मंडल के बारे में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं, किस प्रकार से मंडल आपस में अपना अपना संबंध रखेंगी। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट सिद्धांत है। आगे हम बढ़ते हैं तो क्या लिखा हुआ है, लघु मंडल देखेंगे, सबसे पहला जो मंडल है वो क्या है? लघु मंडल। अब लघु मंडल के बारे में आप लोगों को जानकारी हासिल होना चाहिए कि इसमें जो बताया गया है लघु मंडल माइक्रोसिस्टम सामाजिक वातावरण का सबसे आंतरिक तंत्र है। सामाजिक वातावरण का सबसे आंतरिक तंत्र का मतलब सबसे पहला तंत्र है। और लघु मंडल में बालक के निकटतम वातावरण में की गई अंतरक्रियाएं सम्मिलित होती हैं। इस मंडल में बालक का परिवार, विद्यालय, साथी सम्मिलित होते हैं। यानी सिंपल सी बात यह है कि इस मंडल में विद्यार्थी के आसपास का जो वातावरण है, जिसमें उसके पेरेंट्स होते हैं, माता-पिता, उसके फ्रेंड्स, उसका स्कूल, यानी ये सारी चीज़ें, और बालक की फैमिली यानी परिवार, ये जो सिस्टम है, ये जो तंत्र है, ये इसके बिल्कुल नज़दीक वाला, इसलिए इसका नाम रखा गया लघु मंडल। सेकंड है मध्य मंडल यानी मीजो सिस्टम में लघु मंडल के विभिन्न कारकों का आपसी संबंध सम्मिलित किया जाता है, जैसे बालकों की पारिवारिक अनुभूतियां तथा विद्यालयी अनुभूतियों में संबंध मध्य मंडल का उदाहरण है। अब देखेंगे लघु मंडल में तो स्कूल, फ्रेंड्स, पेरेंट्स यानी माता-पिता, फैमिली, ये सारी चीज़ें आती थी, लेकिन मध्य मंडल में इनमें आपस में क्या बनेगा? संबंध बनेगा। यानी स्कूल में जो उसको अनुभूतियाँ मिलेंगी और जो पारिवारिक अनुभूतियाँ होंगी उनका आपस में संबंध, अपने दोस्तों की जो अनुभूतियाँ होंगी उसका उन संबंध, उनसे संबंध, यानी आपस में इनका क्या होगा? संबंध होगा। ये कहाँ पर होगा? मध्य मंडल मीजो सिस्टम में होगा। आप लोग ध्यान रखेंगे। क्लियर है सभी लोगों को समझ में आ रहा है? तीसरा मंडल है या तीसरा कारक है बाह्य मंडल एक्सो सिस्टम। बालक के ऐसे सामाजिक संदर्भ की ओर इंगित करता है जिसमें बालक प्रत्यक्ष रूप से सम्मिलित नहीं होता, परंतु उसके निकट संदर्भ की अनुभूतियां बाह्य मंडल से प्रभावित होती है। इस तंत्र में कुछ औपचारिक संगठन जैसे माता-पिता के कार्यस्थल, धार्मिक संस्थान, स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र आदि को रखा जाता है। तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गई होगी बात कि इसमें बालक प्रत्यक्ष रूप से कोई हस्तक्षेप नहीं करता है, यानी सम्मिलित नहीं होता प्रत्यक्ष रूप से। आप प्रत्यक्ष रूप से इनडायरेक्ट बच्चा यहाँ से क्या होता है? प्रभावित होता है। यानी कहना चाहिए माता पिता के कार्यस्थल, जहाँ पर माता पिता काम करने जाएंगे, धार्मिक संस्थान, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण केंद्र, विभिन्न प्रकार के जो केंद्र होंगे उनका उनसे बच्चा का क्या होगा? संबंध होगा। लेकिन कैसा संबंध? आप प्रत्यक्ष रूप से। तो ये है बाह्य मंडल।
क्लियर है? अब देखेंगे चौथे नंबर का जो मंडल है बृहत मंडल, मैक्रो सिस्टम। मैक्रो सिस्टम सबसे बाहरी स्तर है। इसके अंतर्गत सांस्कृतिक मूल्य, सामाजिक प्रथाएं, सामाजिक आर्थिक स्तर आदि सम्मिलित होते हैं। अतः जिस संस्कृति में बच्चे का पालन पोषण होता है उस संस्कृति का प्रभाव बृहत मंडल में रखा जाता है। बिल्कुल सिंपल चीज़ है दोस्तों। इसमें हमारी सांस्कृतिक, हमारे सामाजिक आर्थिक स्तर, हमारी सामाजिक प्रथाएं, हमारे सांस्कृतिक मूल्य, ये सभी चीज़ें कहाँ पे होती हैं? बृहत मंडल होती हैं। और इसका पूर्ण रूप से प्रभावित या प्रभाव बच्चों को पड़ता है, क्योंकि जिस संस्कृति में पलता बढ़ता है बच्चा उसी संस्कृति को एक्सेप्ट कर लेता है और उसके व्यवहार से हमें उस संस्कृति के भाव झलकते हैं। अब अगला और सबसे लास्ट मंडल है घटक मंडल, क्रोनो सिस्टम। अब देखिए, मैं बालकों के विकास की सामाजिक ऐतिहासिक अवस्थाएं सम्मिलित होती हैं। इस तंत्र में विशेषकर समय के अनुसार परिवर्तनों का प्रभाव रखा जाता है। यानी इसमें ऐतिहासिक चीज़ें होंगी, सामाजिक चीज़ें होंगी और समय के अनुसार जो भी परिवर्तन होगा वो घटक मंडल में दिखाई देगा। यानी विद्यार्थी के घटक मंडल से हमें पता चलेगा समय के अनुसार क्या बदलाव हो रहा है। तो इस प्रकार से ब्रोनफेनब्रेनर ने अपने पारिस्थितिकी तंत्र में विद्यार्थी के पांच मंडल यानी पांच घटकों के बारे में बताया। और ये आप देख पा रहे होंगे किस प्रकार से यहाँ पर विद्यार्थी जो है वो अपने परिवार, विद्यालय, संगी साथी से प्रभावित हो रहा है। इसके बाद देख रहे हैं आप लोग ये डायग्राम बना हुआ, पड़ोसी, धार्मिक स्थान, सामाजिक प्रथाएं, उद्योग, सांस्कृतिक, ये पूरे पांच घटक बने हुए हैं डायग्राम में, आप लोग इनको देख सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर कर देना। अगर आपने MAHAKOUSHAL CLASSES के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद, जय भारत।